हेलो दोस्तो माई नॉलेज माई वीडियो यूटूब चनल पर आप सबका स्वागत है आज मैं आपको बताने वाला हूँ सेंसुई LCD और वीडियो गॉन LCD युनिवर्सल रिमोट के बारे में आप देख सकते हैं मेरे पास में एक सेंसुई और वीडियो कॉन LCD का युनिवर्सल रिमोट है ये आपके पास में कोई भी LCD सेंसुई का हो या फिर कोई भी LCD वीडियो कॉन का हो उसमें ये remote बहुत ही आसानी से चल जाता है ये वीडियो कॉन और Sensui LCD का युनिवर्सल remote है इसका model number आपको ध्यान में रखना है ये देखिए S का मतलब Sensui होता है और V का मतलब वीडियो कॉन होता है ये दो model में चलता है वैसे तो ये 4-in-1 होता है ये 4-in-1 चार टाइप के model में चलता है ये देखिए आपको ध्यान रखना है S का मतलब होता है Sensui MT22 ये model number है और दूसरा है ये देखिए V का मतलब video गॉन video गॉन MT22 ये इसका model number है S का मतलब होता है Sensui और V का मतलब होता है video गॉन तो ये Sensui और VideoCon दोनो LCD TV में चलता है ये remote Universal remote होता है Sensui में भी चलेगा और VideoCon की LCD में भी चलेगा अगर आपके पास में 20 इंच का, 25 इंच का, 27 इंच का, 32 इंच का, 42 इंच का कोई भी LCD TV हो तो उसके अंदर ये remote बहुत ही आसानी से चल जाता है चाहे VideoCon का हो, चाहे Sensui का हो, बस आपको क्या करना है सिर्फ इसके अंदर AAA साइज का बैटरी डालना है और डारेक्ट ही आपको यूज करना है, इसमें कोई भी पैरिंग करने की ज़रूत नहीं होती है डारेक्ट ही ये remote चल जाता है तो आपको इस बात का खांस दियान रखना है कि आपका remote Sensui और VideoCon 4-in-1 वाला ही होना चाहिए तो ये remote आपके कोई भी LCD VideoCon का हो या Sensui का हो दोनों में ये आसानी से काम करता है 4-in-1 remote होता है, S का मतलब होता है Sensui और V का मतलब होता है VideoCon ये आप खांस ध्यान रखें और आपके पास में चाहिए Sensui का LCD हो चाहिए VideoCon का LCD हो ये remote बहुत ही आसानी से चल जाता है और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करता है मिलते हैं अगले वीडियो में